Hello friends, welcome to Botany Competition Point. मैं ब्रजेश कुमार। आज के इस वीडियो में 5 मार्च 2022 और 6 मार्च 2022 दोनों के Current Affairs की चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, भारत और कौन से देश की जलवायु परिवर्तन के प्रति सर्वाधिक संवेदनशील है? तो ये पाकिस्तान है। क्वेश्चन नंबर टू, किस राज्य ने पुरानी पेंशन योजना को शुरू करने के लिए एक पैनल का गठन किया? Himachal Pradesh. Question number three, Bharat और अमेरिका ने उन्नीसवीं सैन्य सहयोग की बैठक कहाँ आयोजित की? आगरा में। क्वेश्चन नंबर फोर, किस राज्य ने हेरथ महोत्सव मनाया? तो जम्मू कश्मीर ने हेरथ महोत्सव मनाया है, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फाइव, एबिट फिनवेस्ट ने एमएसएमई ग्राहकों को वित्त पोषण की सुविधा देने के लिए किस बैंक के साथ समझौता किया? तो ये यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ समझौता किया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस कंपनी ने अनुभव पहियों का मोबाइल शोरूम लॉन्च किया? तो ये टाटा मोटर्स ने। क्वेश्चन नंबर सेवन, जयप्रकाश चौकसे का निधन हुआ है, वह एक प्रसिद्ध क्या थे? तो जयप्रकाश चौकसे एक लेखक थे। क्वेश्चन नंबर एट, राष्ट्रीय सिक्योरिटी दिवस कब मनाया गया? तो ये चार मार्च को मनाया गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन, राष्ट्रीय सुरक्षा सप्ताह 2022 कब मनाया गया? तो ये चार मार्च से दस मार्च के बीच मनाया गया है। क्वेश्चन नंबर टेन, किस राज्य ने उज्जैन में दस मिनट में ग्यारह दशमलव सात शून्य लाख दीप जलाकर गिनीज रिकॉर्ड बनाया? तो ये रिकॉर्ड मध्य प्रदेश ने बनाया। क्वेश्चन नंबर इलेवन, सतत विकास रिपोर्ट 2021 में भारत किस स्थान पर रहा? तो ये एक सौ बीसवें स्थान पर रहा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने अपना सत्रहवां स्थापना दिवस कब मनाया? तो ये एक मार्च को मनाया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किस राज्य ने ऊंट संरक्षण व विकास नीति लागू की? तो ये राजस्थान ने लागू किया, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया गया? चार मार्च को। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किस देश के बल्लेबाज राड मार्श का चौहत्तर वर्ष की आयु में निधन हुआ? तो ये ऑस्ट्रेलिया के। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किस राज्य ने मन्नार की खाड़ी में भारत के पहले संरक्षण रिजर्व की स्थापना करने का निर्णय लिया? तमिलनाडु। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, किस राज्य के सर जेरो दादा नाइक सिराला सहकारी बैंक का लाइसेंस आरबीआई ने रद्द किया? तो ये महाराष्ट्र के। क्वेश्चन नंबर एटीन, किस आईआईटी संस्थान ने एनआईओटी ने पहली बार ओसेंस 2022 सम्मेलन और प्रदर्शनी का आयोजन किया? तो ये आईआईटी मद्रास ने किया। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, किस दिन सागर परिक्रमा द्वारा समुद्री मत्स्यिकी क्षेत्र का प्रदर्शन किया जाएगा? तो ये पाँच मार्च को।
Question number twenty, Intel India ने एआई की तैयारी के लिए किसके साथ समझौता किया? तो ये विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के साथ समझौता किया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया गया? तो राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस चार मार्च को मनाया गया है। फ्रेंड्स, अब 6 मार्च 2022 के Current Affairs को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, किस मंत्रालय ने स्वदेश दर्शन पुरस्कार शुरू किए? तो ये पर्यटन मंत्रालय ने शुरू किए। Question number two, plastic recycling और अपशिष्ट प्रबंधन पर शिखर सम्मेलन 2022 का उद्घाटन कहाँ हुआ? नई दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर थ्री, सतत विकास सूचकांक 2021 में शीर्ष स्थान पर कौन सा देश रहा? फिनलैंड। क्वेश्चन नंबर फोर, किस बैंक ने प्रतिबंधित रूसी संस्थानों को बैंक के माध्यम के जरिए भुगतान पर रोक लगा दी? एसबीआई ने। क्वेश्चन नंबर फाइव, किस आईआईटी संस्थान ने national mission for clean Ganga के महानिदेशक राजीव रंजन मिश्रा को गंगा पुनरुद्धार पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया? तो ये आईआईटी रुड़की ने। Question number six, Oxford Economics की रिपोर्ट के अनुसार यूट्यूब के वीडियो के जरिए भारत ने 2021 में कितने करोड़ रुपए की कमाई की? तो भारत ने 6000 करोड़ रुपए की कमाई की यूट्यूब से। क्वेश्चन नंबर सेवन, सौ टेस्ट मैच खेलने वाले देश के बारहवें खिलाड़ी कौन बने? तो ये विराट कोहली बने। क्वेश्चन नंबर एट, किस राज्य में रक्षा प्रदर्शनी डिफेंस एक्सपो 2022 का आयोजन किया गया? गुजरात में। क्वेश्चन नंबर नाइन, आईएसएसएफ विश्व कप में श्री निवेथा ने 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने स्वर्ण पदक जीता। क्वेश्चन नंबर टेन, किस पुरस्कार से सम्मानित एलल बाल ब्रिजलैंड जूनियर का निधन हुआ? तो ये ऑस्कर से सम्मानित है। Question number eleven, general S F Rodrigues का निधन हुआ है, वह एक प्रसिद्ध क्या थे? तो ये सेना प्रमुख थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किस कंपनी ने ईवी ब्रांड बीडा शुरू किया? तो ये हीरो मोटो कार्प ने शुरू किया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश ने किया? तो ये न्यूजीलैंड ने किया। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, विश्व मोटापा दिवस कब मनाया गया? तो विश्व मोटापा दिवस चार मार्च को मनाया गया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, विश्व मोटापा दिवस 2022 का विषय क्या रखा गया? तो ये एवरीबडी नीड्स टू एक्ट रखा गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किस देश के स्पिनर शेन वार्न का निधन हुआ? तो ये ऑस्ट्रेलिया के स्पिनर शेन वार्न का निधन हुआ है, जो कि एक प्रसिद्ध खिलाड़ी थे। Question number seventeen, airline company Jet Airways के नए सीईओ कौन बने?
संजीव कपूर बने। क्वेश्चन नंबर एटीन, किस राज्य को होलोंगी में अपना ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा मिला? तो ये अरुणाचल प्रदेश को मिला है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, वर्ष 2022 के शीतकालीन पैरा ओलंपिक खेलों में रूस और किस देश के एथलीटों पर रोक लगाई गई? तो ये रूस और बेलारूस के एथलीटों पर रोक लगा दी गई है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किस राज्य के जयगढ़ टर्मिनल पर भारत की पहली फ्लोटिंग स्टोरेज और रीगैसिफिकेशन यूनिट पहुंची? तो ये महाराष्ट्र पे पहुंची। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, किस मिशन को गंगा कायाकल्प के लिए स्पेशल जूरी अवार्ड मिला? स्वच्छ गंगा राष्ट्रीय मिशन के लिए मिला। आज का अंतिम प्रश्न, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, भारत नीदरलैंड के बीच राजनैतिक संबंधों की कौन सी वर्षगांठ दो मार्च को मनाई गई? तो ये पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई है। फ्रेंड्स, एक सूचना है कि तीन मार्च 2022 के वीडियो में क्वेश्चन नंबर सेवन में ये बताया गया था कि यूक्रेन यूरोपीय संघ का सदस्य बन चुका है, बट फैक्ट चेक के आधार पे यह पाया गया कि वर्तमान में यूक्रेन ने यूरोपीय संघ की सदस्यता के लिए अप्लाई किया है, केवल अप्लाई किया है तथा सदस्यता पर निर्णय होना अभी बाकी है। तो इस क्वेश्चन को आप लोग सुधार कर लेंगे। Thank you.